किसान वीरों, आज हम पहुंचे थे गुजरात के राजकोट के रमेश भाई साहब के पास, जो कि बहुत शानदार गौपालन करते हैं। लेकिन आज की वीडियो का जो हमारा मुख्य विषय विषय है कि आप चंदन की खेती प्लस गोचर भूमि और प्लस काफ़ी कुछ है यहाँ पे आप देख सकते हैं, मिश्रित खेती हम इसको कह सकते हैं। इसकी आपको आज पूरी डिटेल मिलेगी। तो चलो दोस्तों शुरू करते हैं।
दोस्त अब तक हमारे चैनल से नहीं जुड़े हैं वो चैनल को SUBSCRIBE करें, पास वाली घंटी भी जरूर दबाएं।
जय गौ माता।
जय गौ माता। तो सर आप हमें बताना चाहेंगे कि चंदन की खेती करने का क्या मुख्य विषय रहा आपका?
मेरा ऐसे मन में विचार आया था कि चंदन लगा दूंगा और बीच में नीचे घास लगा दूंगा तो उसमें गाय घास चरती रहेगी और चंदन के पेड़ होते रहेंगे।
हम्म। जी। जी।
और मैंने एक बार न्यूज़ में भी, अखबार में भी सुना था कि चंदन की डिमांड 330% है पूरे वर्ल्ड में और चंदन की पैदावार ओनली 30% है।
जी। जी।
तो इसका फ्यूचर बहुत अच्छा है क्योंकि ये पूरी दुनिया हर्बल मेडिसिन में जा रही है और चंदन जो है वो हर्बल मेडिसिन प्लांट है।
जी। जी।
तो ये सोच के मैंने लगाया था, तो मैं इसमें काफ़ी हमें सफलता मिली थी, मिली है। और ये पौधा जब मैंने मालेश्वरम में ट्रेनिंग लिया चंदन का, Wood Institute in Science of Technology में, तो वहाँ पे ऐसा बताया गया था कि चंदन लगाना है तो इसके साथ कोई और पौधा ज़रूर लगाना पड़ता है।
जी। जी।
तो पहले ये चंदन के साथ लाल मेहंदी लगती है, हाँ, उसके बाद अरहर लगाया था, उसके बाद ये सरू है, ये सरू।
लाल मेहंदी, अरहर लगाया था।
पर ये जब सरू लगाने के बाद मुझे पता चला कि ये सरू है ना, इसमें ना तो फल आता है ना तो फ्रूट आता है।
जी। हाँ। जी।
तो फिर ये तो मैंने सोचा ये फालतू का है, तो मैंने इसमें और थोड़ा अभ्यास किया तो मुझे कृष्णा फल नाम का एक पौधा मिला, जो जिसको इंग्लिश में पैशन फ्रूट कहा जाता है और हमारे महाभारत काल में उसको पांडुवेल कहा जाता था, जो पांडवों ने इसके फल पे जीवन, जंगल में जीवन व्यतीत किया था।
हाँ। जी। जी।
ये कृष्णा फल की बेल है और इसमें इसमें फल आते हैं और इतने आते हैं, एक एक पौधे में 40-40 किलो आए थे।
जी। जी।
अभी सीजन नहीं है और हमारे यहाँ पानी नहीं है, एकदम सूखा पड़ा हुआ है, इसलिए।
जी। और आप ही आपके लिए गोचर भूमि भी आपने बना रखी है।
हाँ, और इसमें नीचे ये ये जिंजवा घास हो गई।
जी।
जिंजवा घास में हमने तुलसी लगाया है, पुदीना लगाया है, जीवंती लगाया है और सहजन लगाए हैं, सब चीज लगाई है इसमें।
हाँ हाँ। जी।
तो इसमें
कितना पौधा आपका चंदन का है और बाकी बाकी का कितना है?
दो एकड़ के चंदन है, उसमें साढ़े सात सौ पौधे लगे हैं।
साढ़े सात सौ पौधे हैं चंदन के, ये अच्छे से ऐसे हो रहे हैं।
साढ़े, हाँ, ये बहुत अच्छे हैं, कुछ पौधे थोड़े कम रहे हैं, थोड़े बड़े रहे।
और सर, हाँ, और आप बता सकते हैं इससे आपको क्या उम्मीद है, अभी आपको कितनी इनकम हो जाएगी इससे?
इससे अभी अभी ये दस बारह साल के बाद रेडी होगा तो अभी इसका रेट लगभग आठ दस हजार रुपया किलो का चल रहा है, सूखी लकड़ी का, चंदन का।
हाँ। जी। जी। जी।
तो ये दस बारह साल के बाद मुझे लगता है कि तीस हजार के आसपास किलो हो जाएगा।
जी।
तो एक लकड़ी, एक पेड़ है, कम से कम पचास किलो के आसपास लकड़ी देता है।
बिल्कुल।
तो मेरा ये हिसाब था। और नीचे गाय चरती रहेगी। अब ये पौधे थोड़े बड़े हो जाएंगे ना, इसके बाद इसमें गाय खुला चरेगी, तो एक गाय का चारा भी हो जाएगा, चंदन के पेड़ भी हो गए।
जी। हाँ हाँ। यानी कि हमारा गाय चारा भी हो जाएगा, फल भी मिल रहे हैं हमें, वो तो मिल रहे हैं तो एक्स्ट्रा है, ये तो बारह साल में हमें एक्स्ट्रा मिलेगा।
हाँ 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 हाँ। और ये कृष्णा फल कंटिन्यूट हर साल, साल में दो बार मिलते हैं। ये तो इस साल हमारा पानी नहीं है, बाकी ये एक बार बारिश में फ्रूट आता है और एक बार गर्मी में भी फ्रूट आता है।
हाँ।
और उस फ्रूट का रेट चार सौ रुपया किलो है।
ओके। जो आपको चालीस से पचास किलो एक पेड़ से मिलता है।
हाँ, एक पेड़ से मिलता है। और इसका लंदन वगैरह में जूस, जो कृष्णा फल का जूस आप गूगल में सर्च करेंगे तो एक एक ग्लास के लंदन में नौ सौ से ग्यारह सौ ग्यारह सौ रुपया रेट है इसका।
जी। ओ तेरा, ये तो काफी महंगी चीज है यानी कि।
हाँ, बहुत महंगी। और मेडिसिन है वो, कैंसर पंद्रह दिन कृष्णा फल का जूस जो पीता है ना, उस कैंसर भी रुक जाता है उससे।
और मेडिसिन पेडिसन है,
इतना उसमें फाइबर है, हाई प्रोटीन है, इतना आंत की बीमारी सारी पाचन शक्ति के रिलेटिव।
बहुत शानदार। आप बताएंगे अगर कोई किसान है वो चंदनी खेती करना चाहता है, ये मॉडल उसको फिट बैठेगा और गाय पालन भी करना चाहता है,
बिल्कुल बिल्कुल, इसमें गाय भी पल जाएगी और चंदन भी हो जाएगा और रेगुलर खर्चा इसका passion fruit दे देगा।
passion fruit दे देगा, इंडिया में बिक जाता है, मार्केटिंग भी, मार्केट मिल जाती है इसकी
हाँ, हर साल में दो बार इनकम देगा passion fruit. बहुत है, आप दिल्ली भेजो, मुंबई भेजो, कलकत्ता भेजो, बेंगलोर भेजो, आप लेने वाले लोग खड़े हैं।
साल में, यानी कि दो बार इनकम इसकी होगी, बारह साल में हमें इसकी मिल जाएगी, दस से बारह साल में।
हाँ बिल्कुल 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 बिल्कुल, चारा भी होता रहेगा।
ये तो काफी अच्छा मॉडल है मेरे हिसाब से, और चारा तो हमें मिल ही रहा है। तो सर अपना आप नंबर देना चाहेंगे, कोई आपसे कांटेक्ट करना चाहता?
हाँ, यही हमारी वेबसाइट है W W W dot Gir cow care dot O R G और हमारा कस्टमर केयर है nine four zero eight one four zero three two nine और टू एट, ये दोनों नंबर हमारे कस्टमर।
जी जी, दोनों नंबर सर क्या सर से आप गाय का प्रशिक्षण लेना चाहते हैं, खेती में या प्रशिक्षण लेना चाहते हैं तो आप सर से संपर्क कर सकते हैं, क्योंकि सर हर महीना चार दिन की लगभग ट्रेनिंग भी देते हैं। और सर का चैनल भी है यूट्यूब, वो उसको भी आप सब्सक्राइब जरूर करें, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। उम्मीद है दोस्तों आपको एक नई और शानदार वीडियो देखने को मिली होगी। अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर जरूर करें ताकि और किसानों का भी भला हो सके, और चैनल को कर लें सब्सक्राइब, क्योंकि हम ऐसी वीडियो लेके आते रहते हैं। जब आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो आपको हमारी सभी वीडियोस मिलती हैं। तो आपका तहे दिल से कोटि कोटि धन्यवाद।